हेलो बच्चों, आज हम लोग जानेंगे skin of Amphibia के बारे में। ठीक है, इससे के पहले के वीडियो में हम लोगों ने comparative anatomy of vertebrates in different vertebrates, जो डिफरेंट vertebrates हैं उनमें हम लोग त्वचा का, स्किन का तुलनात्मक अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने part-1 में जो है मेमल स्किन, part-2 में बर्ड स्किन, part-3 में रेप्टाइल्स स्किन और यह part-4 है जिसमें हम लोग skin of Amphibia के बारे में जानेंगे। एम्फीबियन आप लोग जानते ही हैं, एम्फी मतलब जो, अ, जल और थल दोनों में रहने वाले, बियन मतलब हैबिटल। तो ऐसे जीव जो जल थल, वाटर और सोइल दोनों में रह सकते हैं उनको एम्फीबियन कहा जाता है, जिनमें गिल्स और लंग दोनों पाए जाते हैं। तो आज का यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग जान रहे हैं skin of Amphibia. तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरा समझ में आएगा। देखिए, यदि किसी एम्फीबियन, मान लो कोई frog है, उसका स्किन को हम लोग माइक्रोस्कोप में देख रहे हैं तो कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। ठीक है, जिसमें हम लोगों को मुख्य रूप से दो लेयर दिखाई देगा, एक एपिडर्मिस और दूसरा है डर्मिस, जिसमें एपिडर्मिस थिन लेयर है और डर्मिस जो है थिक लेयर है। देखिए, इसमें जो एपिडर्मिस है, सबसे पहले हम लोग एपिडर्मिस के बारे में जानेंगे। एपिडर्मिस में मुख्य रूप से यह तीन लेयर की मिलकर के बनी हुई होती है, तो स्ट्रेटम कॉर्नियम और स्ट्रेटम ग्रेन्युलोसम और स्ट्रेटम मल्पीघाई। तो आप लोग को जानने का मौका मिलेगा कि स्ट्रेटम कॉर्नियम जो है डेड लेयर है, आप लोग जानते ही हैं, इससे के पहले के वीडियो आप लोग देखे हैं तो जानते ही हैं। स्ट्रेटम कॉर्नियम कैसा लेयर है, डेड लेयर है। और स्ट्रेटम ग्रेन्युलोसम है बीच में जो लिविंग सेल है, और स्ट्रेटम मल्पीघाई क्या है, इसे स्ट्रेटम जर्मिनेटम भी कहते हैं, आप लोग जानते ही हैं कि स्ट्रेटम जर्मिनेटम क्या करता है, सेल डिवीजन, कोशिका विभाजन करके नए सेल का निर्माण करता है, नए नए कोशिकाएं बनाते रहता है। इसीलिए ये आउटर स्ट्रेटम कॉर्नियम के नष्ट हो जाने पर भी ये फिर से बन जाते हैं। ठीक है, क्योंकि स्ट्रेटम मल्पीघाई या स्ट्रेटम जर्मिनेटम जो है नए सेल का निर्माण करता है। ठीक है, उसके बाद हम लोग जनरली देखेंगे एपिडर्मिस थिन लेयर के बाद डर्मिस, जो कैसी लेयर है बच्चों, थिक लेयर है, मोटी लेयर है। इसमें बहुत सारे ये संरचनाएं देखने को मिल रहा है। चलिए एक एक करके जानते हैं क्या है ये। देखिए, यहाँ पर स्पष्ट आप लोग को म्यूकस ग्लैंड दिखाई दे रहा है। ये क्या है बच्चों, म्यूकस ग्लैंड। म्यूकस से एक चिपचिपा पदार्थ का स्रावण होता है। ठीक है, ये देखिए, ये क्या है, म्यूसिन है। ये म्यूसिन है जो इस स्ट्रेटम कॉर्नियम के चारों ओर ऊपर में फैल जाता है। ठीक है, फैले हुए होता है, जिसके कारण इनकी त्वचा जो है चिपचिपी होती है। आप लोग जानते ही हैं मेंढक की त्वचा कैसी होती है, चिपचिपी होती है, चिकनापन होता है। तो इसी म्यूसिन के कारण ही चिपचिपा होता है, क्योंकि ये कहाँ से निकलता है? म्यूकस ग्लैंड से निकलता है। ये क्या है? म्यूकस ग्लैंड है, ठीक है। यहाँ से म्यूसिन निकलता है, जिसके कारण ये त्वचा जो है चिपचिपी होती है। उसके बाद आप लोग को और एक ग्लैंड दिखाई दे रहा होगा, ये है पॉइजन ग्लैंड, ठीक है। ये देखिए, ये पॉइजन ग्लैंड, ये पॉइजन ग्लैंड विष ग्रंथि है, जिससे क्या निकलता है? विषैले पदार्थ का स्रावण होता है, पॉइजन का स्रावण होता है, जिसके कारण यदि कोई frog या कोई एम्फीबियन का यदि बॉडी टच करोगे तो वहां एक केमिकल सिक्रेट कर देता है। वो केमिकल कैसे होता है? पॉइजन होता है, जो व्हाइटिश कलर का होता है, मतलब सफेद रंग का होता है, जो अन्य एनिमल के लिए हानिकारक होता है, जिससे ये अपने शत्रुओं से रक्षा कर पाते हैं, ठीक है। शत्रुओं के चेहरे में या फिर किसी और जगह पर छिड़क देते हैं, जब शत्रु उनको पकड़ने आते हैं, जिनको frog को या एम्फीबियन को, तब वो इस केमिकल के पॉइजन के प्रभाव से वो उनके त्वचा में जलन होने लगता है, जिनके में छिड़काव किया गया है। तब जो है वो, वो त्वचा की ओर ध्यान देते हैं, तब तक जो है मेंढक या कोई और एम्फीबियन जो है वहां से फुदक करके या फिर वहां से चले जाते हैं, ठीक है। तो ये पॉइजन ग्लैंड, ये पॉइजन ग्लैंड ओपन तो होता है एपिडर्मिस में, लेकिन बनता कहाँ है? ये डर्मिस में, ठीक है, डर्मिस में, डर्मिस में ये ओरिजिन हुआ है, डर्मल इन ओरिजिन है, ओरिजिन है, लेकिन खुलता कहाँ है? एपिडर्मिस में, ठीक है। उसके बाद देखिए आप लोग को दिखाई दे रहा होगा लिम्फ स्पेस, ये क्या है? लिम्फ स्पेस है। लिम्फ स्पेस मतलब जहां से लिम्फ फ्लूइड क्या होता है, यहाँ पर आ, खाली जगह है। यहाँ देखिए लिम्फ सीनस है एक चीज जिसको हम लोग आगे जानेंगे। लिम्फ सीनस से जो लिम्फ बनता है, लिम्फ में एंटीबॉडी वगैरह होते हैं और लिम्फ एक द्रव्य वगैरह होते हैं जहां लिपिड भी होते हैं, ठीक है। तो ये लिम्फ सीनस से, लिम्फ सीनस से जो लिम्फ हैं वो जाकर के ये लिम्फ स्पेस में इकट्ठे होते हैं, इसीलिए ये लिम्फ स्पेस यहाँ है, ठीक है। उसके बाद देखिए हॉरिजॉन्टल फाइबर, ये आप लोग को दिखाई दे रहा होगा डर्मिस में हॉरिजॉन्टल फाइबर मतलब एक तिरछी क्षैतिज रेखा है, ठीक है। ये फाइबर्स हैं जो कि डर्मिस में पाए जा रहे हैं, मतलब इस ये वाला लाइन के, ठीक है। उसके बाद देखिए ये वर्टिकल फाइबर, वर्टिकल फाइबर मतलब सीधी रेखाएं, ये आप लोगों को जो सीधी सीधी रेखाएं दिखाई दे रही हैं ये भी हो जाएंगे और ये भी हो जाएंगे, ठीक है। ये वर्टिकल फाइबर्स हैं, ठीक है, जो इस डर्मिस की प्रॉपर जो है डर्मिस को बनाए रखते हैं, ठीक है, उसके आकार को भी। उसके बाद देखिए पिगमेंटेड सेल, ये देखिए कई कलर के आपको पिगमेंटेड सेल दिखाई दे रहे हैं जो डर्मिस में फैले हुए होते हैं। इसी पिगमेंटेड सेल के चलते बच्चों ये जो एम्फीबियन है वो अपना कलर चेंज कर पाते हैं या फिर कलरफुल होते हैं। आप लोग मेंढक में भी डिफरेंट डिफरेंट कलर के देखे होंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए पिगमेंटेड सेल के बाद इसमें नर्व पाया जाता है। क्या पाया जाता है? नर्व। ये नर्व क्या करते हैं? सूचनाओं को ग्रहण करते हैं और जो है मस्तिष्क तक पहुंचाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए ब्लड वेजल है। ये ब्लड वेजल जो है इस एपिडर्मिस, एपिडर्मिस सॉरी ये एपिडर्मिस और ये डर्मिस में जो है इस ब्लड को पहुंचाते हैं, वहां न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराते हैं और जो है ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। उसके बाद लिम्फ सीनस, लिम्फ सीनस में एंटीबॉडी, लिम्फ, लिम्फ फ्लूइड और जो है एंटीबॉडी वगैरह इसमें भरे होते हैं जो इसको सुरक्षा प्रदान करते हैं एम्फीबियन को। उसके बाद देखिए ये मस्कुलर लेयर है, इस, इसके बाद जो है मसल इधर स्टार्ट हो जाती है, मसल और मांस वगैरह इधर से स्टार्ट हो जाता है। ये इसकी त्वचा के अंतर्गत इतना पार्ट आता है, ठीक है। ये मसल के बाद नीचे इधर मांस आ जाता है, इधर त्वचा वाला पार्ट है। तो हम लोगों ने क्या जाना skin of amphibian के बारे में, जिसमें मुख्य रूप से दो लेयर है, एपिडर्मिस थिन लेयर है, डर्मिस थिक लेयर है, जिसमें एपिडर्मिस में तीन लेयर हैं लगभग, stratum corneum, stratum granulosum, stratum malpighi. Stratum corneum जो है डेड लेयर है, स्ट्रेटम ग्रेन्युलोसम लिविंग लेयर है, स्ट्रेटम मल्पीघाई जो है ये नए सेल को फॉर्मेशन करने में मदद कर सक, करता है, ठीक है। म्यूकस ग्लैंड है जिससे म्यूसिन पदार्थ सिक्रेट होता है और जो है जिससे ये इसकी त्वचा जो है चिपचिपी होती है। अब जानते हैं पॉइजन ग्लैंड के बारे में, अभी हम लोग रिवीजन कर रहे हैं। पॉइजन ग्लैंड से पॉइजन सिक्रेट होता है जो शत्रुओं से रक्षा करता है। लिम्फ स्पेस में लिम्फ फ्लूइड भरता है, हॉरिजॉन्टल फाइबर्स हैं, ये, ये तिरछी रेखाएं हैं जो इस डर्मिस को प्रॉपर शेप देने में भी हेल्प करते हैं या मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। वर्टिकल फाइबर हैं ये सीधी, ये भी मैकेनिकल सपोर्ट में हेल्प करते हैं। पिगमेंटेड सेल हैं जिसके कारण जो है एम्फीबियन अपना कलर पैटर्न चेंज कर पाते हैं। नर्व है संवेदी सूचनाओं को ग्रहण करके ब्रेन तक पहुंचाने के लिए। ब्लड वेजल है जिससे ब्लड और न्यूट्रिशन का जो है डर्मिस और एपिडर्मिस में फ्लो किया जाता है। उसके बाद लिम्फ सीनस है, लिम्फ सीनस में फ्लूइड और जो है क्या भरा हुआ होता है, एंटीबॉडी वगैरह भरा हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद ये मस्कुलर लेयर। ओके बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, अभी वीडियो को देख रहे हैं इस शायद मतलब जो भी अन्य vertebrates हैं उनके वीडियो बन गए होंगे तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, आप जाकर के वहां से देख सकते हैं। और आप लोग चाहते हैं कि इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो को और देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करेंगे तब जब भी इस चैनल में कोई नया वीडियो डाला जाएगा तो आप तक वह वीडियो पहुंच पाएगा और उसका नोटिफिकेशन भी आप तक आ जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने में और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक करने में कोई चार्जेस नहीं है, ना ही कोई फीस लगता है। बस आप हमारे यूट्यूब फैमिली का एक हिस्सा बनेंगे जिससे जो भी वीडियो इस चैनल में डाला जाएगा आप तक आसानी से पहुंच सकेगा। सब्सक्राइब नहीं करने के कंडीशन में वीडियो नहीं पहुंच पाता है, ठीक है। तो यदि आप चाहते हैं इसी तरह के वीडियो से जुड़े रहना तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।